यूथ कंपटीशन का क्वेश्चन आंसर आप देख रहे हैं। इस पार्ट में बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आगे के आएंगे, तो आइए स्टार्ट करते हैं। अजंता की अनुकृति का कार्य सर्वप्रथम किसने किया? तो ए ऑप्शन सही है, मेजर गिल ने किया। अजंता की गुफाएं महाराष्ट्र में स्थित है। यह अपनी चित्रकारी के लिए सबसे अधिक प्रसिद्ध है। यहाँ पे तीस गुफाएं हैं। सबसे पहले प्रतिलिपियां सन अठारह सौ सैंतालीस ईस्वी में ब्रिटिश कलाकार रॉबर्ट गिल ने बनाई थी, जबकि सन उन्नीस सौ ग्यारह में नंदलाल बसु और असित कुमार हलदर ने अजंता की प्रतिलिपियां बनाई। आगे क्वेश्चन है, अजंता के भीति चित्र किस माध्यम पर या किस विधि से निर्मित किए गए? तो मिश्रित विधि है, यानी अजंता के भित्ति चित्र मिश्रित विधि से निर्मित किए गए हैं। तो अजंता के चित्रों का धरातल तैयार करने के लिए सर्वप्रथम प्लास्टर के परत में खड़िया, चूना, गोबर का बारीक गारा गुफा गुफा की खुरदरी दीवार पर लगा देते हैं। और ईवी हैवेल का मत है कि हैवेल का मत है कि अजंता में चित्र पूर्ण हो जाने पर जब सूख जाते थे तो चित्र में अत्यधिक प्रकाश को उभारने के लिए टेम्परा रंग से चित्रण किया जाता था। आगे क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है जो कि टीजीटी सन दो हज़ार पाँच में पूछा है। महात्मा बुद्ध का गृहत्याग अजंता की किस संख्या में, गुफा संख्या में है? तो सोलहवीं गुफा में महात्मा बुद्ध का गृहत्याग चित्र है। आगे क्वेश्चन है, अजंता गुफाओं में एक हजार बुद्ध किस संख्या की गुफा में चित्रित हैं? सी ऑप्शन सही है, तो दो, यानी अजंता की गुफा संख्या दो में निम्नलिखित भीत चित्र प्राप्त हुए हैं। सर्वनाश माया देवी का स्वप्न, महारानी का पितृगृह गमन, महाहंस जातक, विदुर पंडित जातक, झूलती हुई राजकुमारी, दो बाएं अंगूठे वाली नारी यानी रमणीय, बुद्ध जन्म, बुद्ध के सात कदम, एक हजार बुद्ध, इंद्रलोक, तुषित स्वर्ग में भोज तत्व, श्री श्रावस्ती का चमत्कार और सुनहरे मृग का उपदेश आदि। दो गुफा संख्या दो में है। आगे क्वेश्चन पूछता है कि अजंता गुफा एलोरा की गुफाएं कितने वर्ष में बनकर तैयार हुई? तो डी ग्यारह वर्ष में तैयार हुई। यानी आगे क्या क्वेश्चन है, अजंता कितने मीटर लंबाई में फैला हुआ है? तो पहाड़ी के उत्तर की ओर एक प्रपात निनाद करता प्रवाहित होता है, जो कि ये तीन गुफाएं पूर्व से पश्चिम की ओर, यह जो तीस गुफाएं हैं पूर्व से पश्चिम के पहले उनतीसवीं गुफा थी, बाद में पंद्रह एक नई गुफा चौदह पंद्रह के बीच में मिली तो पंद्रह रख दिया गया। छः सौ गज की लंबाई में बनाई गई है। वर्षा आगमन के साथ यह सारी घाटी सस्यामलम वृक्षों से आच्छादित हो जाती है, यानी घने हरे वृक्षों से घिर जाती हैं।
आगे क्वेश्चन है, अजंता में किस धर्म से जुड़े चित्र या मूर्ति नहीं है? तो यहाँ पे बौद्ध धर्म से तो है ही, ठीक है, तो किस धर्म से मूर्ति नहीं है, यहाँ पे जुड़े चित्र या मूर्ति दोनों नहीं है, ये पूछा है, ठीक है। तो जैन धर्म से नहीं है, हिंदू धर्म से नहीं है और ईसाई धर्म से नहीं है, केवल बौद्ध धर्म से वहाँ पे चित्रकारी की गई है अजंता में। आगे क्वेश्चन है कि अजंता में बोधिसत्व वाल पेंटिंग किस गुफा में बनी है? तो गुफा संख्या एक में बनी है। अजंता के चित्र किसके जीवन पर आधारित है? तो बुद्ध के जीवन पर आधारित है, यानी जातक कथाएं, यानी बुद्ध जन्म के पूर्व जन्म की कथा बुद्ध के। तो आगे क्वेश्चन देखिए, अजंता में कितनी गुफाएं हैं? तो इस समय तो तीस हैं, कभी-कभी तीस नहीं देता तो उनतीस लगाएंगे, ठीक है। अजंता गुफाएं कब प्रकाश में आई? तो सी ऑप्शन सही, यानी 1819 में प्रकाश में आई। आगे क्वेश्चन है, अजंता की भीत चित्रकारी में सतह को तैयार करने में किस तकनीकी को अपनाया गया? तो चावल की भूसी और गोद सहित गाय का गोबर, यानी ए ऑप्शन सही है। सन 2004 में TGT में पूछा गया है। आगे क्वेश्चन है, अजंता गुफाएं स्थित हैं, तो ये महाराष्ट्र के औरंगाबाद जिले में स्थित हैं। आगे क्वेश्चन है, अजंता की चित्रकला किस चित्रकला के उदाहरण है? तो ए यानी म्यूरल के उदाहरण है अजंता की चित्रकला। बहुत ही इंपॉर्टेंट ये क्वेश्चन। और आगे क्वेश्चन है, अजंता चित्रों का प्रमुख स्थान क्या है? तो महाराष्ट्र, यानी वही क्वेश्चन। देखिए यहाँ पे आ, वही क्वेश्चन को अलग-अलग तरीके से पूछा जा रहा है, तो वो सभी ऐसा नहीं कि आप जानते हो तो इसको ये तो बेकार है, ऐसा बेकार नहीं होता। इतना ज़्यादा आप पढ़ लीजिए कि वो आपको बहुत सरल लगने लगे। यानी एक क्वेश्चन को 20 बार पढ़िए, 50 बार पढ़िए, 100 बार पढ़िए, जब तक याद नहीं। बहुत लोग कहते हैं कि सर हमको याद नहीं होता, तो ये सबके साथ प्रॉब्लम है। अब डिपेंड ये करता है आप कितनी बार पढ़े हैं, याद नहीं होता 20 बार पढ़िए और लिखिए, एकाग्रता से पढ़िए, मन को शांत हो करके पढ़िए, याद कैसे नहीं होगा। आगे क्वेश्चन है, अजंता के समकालीन चित्र कहाँ मिलते हैं? तो बाघ गुफा में अजंता के ही समकालीन चित्र मिलते हैं। आगे क्वेश्चन है, विश्व प्रसिद्ध पद्मपाणि अवलोकितेश्वर का चित्र अजंता की किस गुफा में है? तो गुफा संख्या एक में है। पद्मपाणि अवलोकितेश्वर और पद्मपाणि बोधिसत्व, ये सभी अजंता गुफा संख्या एक में है। अजंता की किस गुफा में मरणासन राजकुमारी? तो ये सोलह में है, यानी ए ऑप्शन सही है। आगे क्वेश्चन है, भिक्षुक बुद्ध का प्रसिद्ध चित्र अजंता की किस गुफा में है? तो गुफा संख्या सत्रह में है भिक्षुक बुद्ध का चित्र।
आगे क्वेश्चन है कि पद्मपाणि अवलोकितेश्वर का प्रथम अंकन कहाँ मिलता है? तो भीत चित्र पर मिलता है। अवलोकितेश्वर जो है का प्रथम अंकन हमें अजंता की गुफा संख्या एक में मिलता है, ठीक है। और आगे क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कौन सा चित्र अजंता का नहीं है? चार ऑप्शन दिया है, मरणासन राजकुमारी अजंता का है, पद्मपाणि अवलोकितेश्वर अजंता का है, छदंत जातक ये भी अजंता का है, महावीर ये जो है अजंता का नहीं है, जैन धर्म से संबंधित है, और डी जो है महावीर ये अजंता का नहीं है। आगे क्वेश्चन है, इनमें से कौन असंबंध है? तो दिया है मुगल चित्रकला, राजस्थानी चित्रकला, कांगड़ा चित्रकला, अजंता चित्रकला। तो देखिए मुगल चित्रकला, राजस्थानी चित्रकला, कांगड़ा चित्रकला ये लगभग एक समय से संबंधित हैं और अजंता चित्रकला बहुत ही पुरानी यानी 200 ईसा पूर्व से 700 ईसा पूर्व के समय की ये चित्रकला है, तो ये अलग है, ठीक है। अजंता चित्रों में प्रसिद्ध चित्र कौन सा है? तो चार ऑप्शन दिया है क्या, कृष्ण द्वारा गीता का उपदेश, राम रावण का युद्ध, महावीर का कैवल्य, बोधिसत्व पद्मपाणि। तो डी ऑप्शन यानी अजंता की प्रसिद्ध चित्र जो है बोधिसत्व पद्मपाणि गुफा संख्या एक में है, ठीक है। अजंता में कितनी गुफाएँ हैं? तो तीस गुफाएँ हैं। अजंता किस प्रदेश में है? तो महाराष्ट्र में है। अजंता की किस गुफा में हंस जातक भीत चित्रण है? तो सत्रह, गुफा संख्या सत्रह में हंस जातक भीत चित्र है। और आगे क्वेश्चन है, अजंता की गुफा संख्या एक का निर्माण काल है, तो सातवीं शताब्दी में माना जाता है अजंता की गुफा संख्या एक का निर्माण काल। आगे क्वेश्चन है, महात्मा बुद्ध को भिक्षुक के रूप में अजंता की किस गुफा में चित्रित किया गया है? तो सत्रहवीं गुफा में चित्रित किया गया है। आगे क्वेश्चन है, अजंता म्यूरल्स नामक पुस्तक का लेखक कौन है? अजंता म्यूरल्स नामक पुस्तक का लेखक कौन है? तो अजीत घोष अजंता म्यूरल नामक पुस्तक के लेखक हैं। अजीत घोष 1976 में प्रकाशित हुई थी यह पुस्तक। 1824 में लेफ्टिनेंट जेम्स ई अलेक्जेंडर ने अजंता गुफा को देखा। अजंता गुफा की खोज 1819 ईस्वी में विंसेंट स्मिथ ने सर्वप्रथम देखा था। अजंता गुफा की कुल 30 गुफाएँ हैं, जिसमें से छह गुफाओं में चित्र हैं, यानी एक, दो, नौ, दस, सोलह और सत्रह गुफा में सत्रह को रंग महल कहा जाता है, गुफा संख्या सत्रह को। आगे क्वेश्चन है, ताज़ा चूने के प्लास्टर पर म्यूरल पेंटिंग की किस तकनीक को निष्पादित किया जाता है, वह कहलाती है, क्या कहलाती है? चार ऑप्शन दिया है, फ्रेस्को, घास, टेम्परा, वाटर कलर। तो ये जो है आ, आरपीएससी में सन 2018 में पूछा था। तो फ्रेस्को कहा जाता है, यानी ताज़ा चूने के प्लास्टर पर म्यूरल पेंटिंग की जिस तकनीक को निष्पादित किया जाता है उसी को फ्रेस्को कहा जाता है। तो दो प्रकार के होते हैं, फ्रेस्को सेको, फ्रेस्को बोनो। तो भित्ति चित्रों की रचना हेतु संचलित यूरोपियन पद्धति को फ्रेस्को कहते हैं। इसके दो प्रकार होते हैं। प्रथम प्रकार में सूखी भित्ति पर खनिज रंगों की घोल बनाकर चित्रण किया जाता है। इस प्रविधि में न रंगों में अस्थायित्व रहता है और न रंगों की चमक एक सी रहती है। इसे फ्रेस्को सेको कहते हैं, यानी सूखी पद्धति। दूसरी विधि विधि जो है आर्द्र सेको है, यानी फ्रेस्को बूनो। इसमें भीत पर लगाया हुआ चूने का प्लास्टर गीला रखते हुए खनिज रंगों के घोल से चित्रण किया जाता है। संपूर्ण दीवार पर पहले साधारण प्लास्टर करते हैं और उसके ऊपर उत्तम सामग्री से निर्मित प्लास्टर की एक और परत चढ़ाते हैं। तो ये फ्रेस्को सेको और फ्रेस्को बोनो बहुत इंपॉर्टेंट है, आप ध्यान दीजिएगा। आगे क्वेश्चन है, बुद्ध के पूर्व जन्म के हेतु किस शब्द का प्रयोग किया जाता है? तो जातक शब्द का प्रयोग, यानी बी ऑप्शन सही है। जातक शब्द बुद्ध का वास्तविक जीवन तथा उनके पूर्व जन्म की कथाओं, यानी जिसे जातक कहा जाता है, का चित्रण है। इसमें बौद्ध देवी देवताओं का बुद्ध के जीवन से संबंधित चित्र है। बुद्ध के जीवन से संबंधित जातक कथाएं छदंत जातक, महाजनक जातक, सुजात जातक, बेसांतर जातक, महाबोधिसत्व जातक, महाउमगद जातक, विदुर पंडित जातक, कुकुट जातक आदि हैं। अजंता है, पूछा है अजंता है तो महाराष्ट्र में है। आगे क्वेश्चन है कि जातक कथाएं क्या हैं? तो बुद्ध के पूर्वजन्म की कहानी है। आगे क्वेश्चन है, टेम्परा रंगों का स्वर्णिम काल किस काल के चित्रों को देखा जा सकता है? तो ये अजंता में ही देखा जा सकता है, बहुत इंपॉर्टेंट है यानी। आगे क्वेश्चन है, अजंता की चित्रकारी में किसकी प्रधानता है? अजंता की चित्रकारी में विषय प्रधानता है। दोस्तों इस वीडियो में इतना ही, आगे नेक्स्ट वीडियो में फिर से मिलते हैं। Thank you.